ओके, सॉल्यूशन चैप्टर के बाद अगला चैप्टर है हमारा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। जे डबल ई और NEET point of view chapter बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ओके, सबसे पहले तो देखो ये वर्ड के अंदर आपको दो चीज़ें नज़र आएगी, एक तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री मतलब इलेक्ट्रिसिटी है और दूसरा केमिकल्स। तो हम बेसिकली दो चीज़ के ऊपर स्टडी करने वाले हैं। एक है जिसको बोलेंगे इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, जो पेंसिल सेल होते हैं, रेडियो सेल्स होते हैं, बटन सेल्स होते हैं जो घड़ी में होते हैं, कार की बैटरी होती है, बाइक की बैटरी होती है, वो सब के सब इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है। और जिसका प्रिंसिपल होता है केमिकल एनर्जी को ट्रांसफॉर्म करना इलेक्ट्रिक एनर्जी में, मतलब इलेक्ट्रिक एनर्जी हम जनरेट करते हैं, ठीक है ना। और दूसरा होता है इलेक्ट्रोलाइटिक सेल, इलेक्ट्रोलाइसिस जो आप पढ़ चुके हो वही है ये, जिसका प्रिंसिपल पूरा अपोजिट है, जो इलेक्ट्रिक एनर्जी को ट्रांसफॉर्म करता है केमिकल एनर्जी के अंदर, ठीक है। सबसे पहले हम इसका स्टडी करेंगे, उसके बाद इलेक्ट्रोलाइटिक सेल पे जाएंगे, ठीक है। सो एक इलेक्ट्रोकेमिकल सेल यहाँ पर डिज़ाइन करके ड्रॉ किया है, जिसको हम बोलेंगे Galvanic cell. इसको डैनियल सेल भी बोला जाता है। डैनियल या galvanic cell, it is a type of electrochemical cell. सबसे पहले इसका कंस्ट्रक्शन ठीक से देख लेते हैं। आपको दो बीकर नज़र आ रहा है, ठीक है, क्योंकि ये पूरा सेल है, इसको हम आधा सेल बोलेंगे, हाफ सेल। ये दूसरा हाफ सेल। ये जो यू शेप की ट्यूब आप देख रहे हो, ठीक है, यहाँ पर कॉटन डाल दिया गया है ताकि अंदर का जो लिक्विड है वो बाहर फ्लो ना करे। ये यू शेप की ट्यूब को बोला जाता है सॉल्ट ब्रिज। इसका काम बताऊंगा। सॉल्ट ब्रिज के अंदर होता है या तो KCl या तो अमोनियम नाइट्रेट या तो एक और भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं अगार अगार, ठीक है, जो बेसिकली ग्लूटामिक एसिड होता है। ये लेफ्ट हैंड साइड वाले हाफ सेल के अंदर इलेक्ट्रोड लिया है जिंक का और सॉल्यूशन जो है वो है वन मोलार जिंक सल्फेट, और राइट साइड के अंदर copper one molar copper sulphate के साथ, ठीक है। चलो, ये कॉपर वायर से कनेक्टेड, ये वोल्ट मीटर, यहाँ गैल्वेनोमीटर भी आप कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। आप देख सकते हो ये पूरा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा, यहाँ पर कोई भी इलेक्ट्रिसिटी का सोर्स नहीं है, ठीक है। केमिकल्स जो है वो रिएक्शन के रिएक्शन करके इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने वाले हैं। याद रखो, वही केमिकल रिएक्शन इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर सकती है जो रिएक्शन से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हो। और इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र कहाँ होते हैं? रेडॉक्स के अंदर, ठीक है। रेडॉक्स का मतलब होता है loss and gain of electron, वही तो होना चाहिए। अगर रेडॉक्स नहीं है तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र नहीं होगा, और इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र नहीं होगा तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होने के कोई चांसेस नहीं है, ठीक है। चलो अब देखते हैं ये सेल जो है कैसे काम करता है। देखो जैसे ही आ, ये दोनों की दोनों स्ट्रिप जो है जिंक और कॉपर, इसको हम जैसे ही इमर्स करते हैं, डाल देते हैं ये जिंक सल्फेट कॉपर सल्फेट के अंदर, वैसे ही क्योंकि दोनों की रिएक्टिविटी में डिफरेंस है, जो ज़्यादा रिएक्टिव है यहाँ पर जिंक, वो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगी। तो लेफ्ट हैंड साइड का जो हाफ सेल है वहाँ जिंक जो होगा वो दो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा और बनाएगा जिंक आयन, जो मैं आपको बाद में दिखाता हूँ यहाँ पर, ठीक है। Zinc loses two electrons to form zinc plus two. इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट किया जाता है, जिंक इलेक्ट्रॉन नहीं लिखना है, जिंक कन्वर्ट होता है जिंक प्लस टू के अंदर, जिंक कन्वर्ट होता है जिंक प्लस टू के अंदर, ठीक है। अभी दिख रहा है आपको, राइट। चलो अब देखो ये जिंक ने दो चीज़ बनाई, एक तो बनाए इलेक्ट्रॉन्स, जो इलेक्ट्रॉन यहाँ से ट्रांसफ़र हो रहा है, देखो आप, ये बता रहा हूँ मैं, ठीक है ना। और इलेक्ट्रॉन आकर यहाँ कॉपर जो है, कॉपर की प्लेट के पास आ जाएँगे, लेकिन कॉपर मेटल इलेक्ट्रॉन गेन नहीं कर सकती। हमने सुना है मेटल कभी इलेक्ट्रॉन गेन नहीं करती, तो ये पूरा का पूरा जो इलेक्ट्रॉन है वो नेगेटिव चार्ज हो जाएगा। समझ में आ गया? ये नेगेटिव चार्ज हो जाएगा। वैसे ही क्या होगा, यहाँ पर जो पॉजिटिव आयंस होता है कौन कौन से है, यहाँ पर कॉपर प्लस टू है, सल्फेट आयन तो नेगेटिव है, और एक्वियस सोल्यूशन होता है, पानी में बनाया हुआ तो H plus भी होता है। अब सवाल है कि नेगेटिव के पास कौन जाएगा इलेक्ट्रॉन लेने के लिए, तो नेगेटिव लेने, नेगेटिव के पास वो जाएगा, जो नेगेटिव के पास वो जाएगा, ध्यान से सुनना कि जो इलेक्ट्रॉन गेन करके खुद को रिड्यूस करने की टेंडेंसी दूसरे से ज़्यादा रखता हो, ठीक है। सो देखो कॉपर और H में H की रिएक्टिविटी ज़्यादा है, आपने रिएक्टिविटी सीरीज एट नाइन में पढ़ी होगी। H electron जल्दी लूज करता है, H plus बनाता है, तो H जल्दी ऑक्सीडाइज होता है और कॉपर की ऑक्सीडाइज होने की ईज कम होती है, तो reverse reaction copper plus two की जल्दी होती है, क्योंकि हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन जल्दी होता है और कॉपर का ऑक्सीडेशन मुश्किल से होता है, तो कॉपर प्लस टू आयंस जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन जल्दी गेन करेंगे। तो कॉपर प्लस टू यहाँ पर जाएगा, इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, ये रहा, और कॉपर मेटल बनाएगा, ठीक है। कॉपर मेटल जो बनेगी वो यहाँ इलेक्ट्रॉन के ऊपर डिपॉजिट हो जाएगी, ठीक है। तो इसका वेट बढ़ेगा। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो जिंक तो बना रहा है जिंक प्लस टू आयंस, तो इसका वेट कम होगा।
इतना समझ में आया? इसने इलेक्ट्रॉन लूज किए, इलेक्ट्रॉन गए यहाँ से और इसने नेगेटिव चार्ज एक्वायर किया। यहाँ पर जिसकी रिड्यूस होने की टेंडेंसी ज़्यादा होती है वो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और ख़ुद को रिड्यूस करेगा। हमारा पर्पस है इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र होता है कि नहीं होता है, बस। इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हुए तो इलेक्ट्रॉन के फ्लो की वजह से करंट होता है। और दूसरी बात, इलेक्ट्रिक करंट की डायरेक्शन, करंट की डायरेक्शन इलेक्ट्रॉन के फ्लो से अपोजिट होती है। सो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से यहाँ फ्लो कर रहे हैं तो करंट यहाँ से यहाँ फ्लो करेगा। ठीक है, फिजिक्स में आप पढ़ते हो कि करंट हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ फ्लो करता है। सो ये हो गया हाई पोटेंशियल और ये हो गया low potential. So automatically potential difference यहाँ पर जनरेट हो गया। ये कौन सा टर्मिनल बना? प्लस, और ये कौन सा बना? माइनस। पहले था नहीं, ये कुछ नहीं था पहले तो, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हुई, उससे हमने ये डिटरमाइन किया कि ये प्लस होना चाहिए और ये माइनस होना चाहिए, because electrons travel करता है माइनस टू प्लस और करंट ट्रैवल करता है प्लस टू माइनस। समझ में आ गया इतना? ऑलमोस्ट यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट तक तक, तक का तो मैंने बता ही दिया है। ठीक है, चलो अभी प्रॉब्लम क्या होता है देखो, इलेक्ट्रॉन का पूरा हिसाब हो गया, अब बाकी है जिंक प्लस टू आयन जो यहाँ पर बने एक्स्ट्रा, जबकि सॉल्यूशन के पास पहले से जिंक और सल्फेट तो थे। ठीक है ना, हो गया ऐसा कि जिंक प्लस टू आयन्स बढ़ गए और सल्फेट आयन कंपैरिजन में कम हो गए, जबकि यहाँ पर देखो आप कॉपर सल्फेट था, उसमें से कॉपर आयन यहाँ पर गए और डिपॉजिट हुए, तो कॉपर प्लस टू आयन कम हो गए। ये तो दिक्कत वाला काम है। ठीक है, यहाँ पर पॉजिटिव बढ़ रहा है, यहाँ पर पॉजिटिव कम हो रहा है। ठीक है, तो आयन्स की कंसंट्रेशन डिस्टर्ब हो, हो गई, तो डिस्टर्ब हो गई तो समझो कि सेल बंद हो जाएगा। तो न्यूट्रलिटी का मेंटेन होना तो ज़रूरी है, और जो काम करने के लिए यहाँ पर क्या होता है, सॉल्ट ब्रिज है। तो सॉल्ट ब्रिज का फंक्शन क्या हो गया, to maintain the concentration of ions in both the half cells. I repeat, function of salt bridge, अगर आप ये देख रहे हो तो साथ में लिखा भी करो। ठीक है, वैसे ये पूरा पेज में आपको मैंने आपको भेज ही दिया है। Function of salt bridge is to maintain the concentration of ions in both the half cells. Got it? तब तो पूरा हो गया ना। कोई पूछे सर यही क्यों यूज करता है, तो इनकी मोबिलिटी आइडेंटिकल होती है। मोबिलिटी का मतलब होता है मोमेंट, वो मोमेंट जो होती है वो आइडेंटिकल होती है, इसकी वजह से यहाँ पर ये लिए गए। समझ में आ गया सबको? चलो अब देखो, इसने खुद को ऑक्सीडाइज किया, ऑक्सीडाइज किया तो ये क्या बन गया, एनोड बन गया।
तो लेफ़्ट हैंड साइड वाला जो हाफ़ सेल है, वो ऑक्सीडेशन करता है खुद का। Zinc loses two electrons to form zinc plus two. Oxidation oxidation किया इसीलिए क्या बना? एनोड। और एनोड टर्मिनल कौन सा होता है? नेगेटिव। याद रखो, यहाँ पर एनोड पॉजिटिव होता है, यहाँ पर एनोड नेगेटिव है। गड़बड़ी मत करना। ऑक्सीडेशन किया ना, इसलिए एनोड बना और एनोड नेगेटिव होता है। तो लोन याद रखना है। याद करने के लिए यहाँ बताया गया है lone. Left O oxidation A anode और एन नेगेटिव। समझ में आ गया? और यहाँ पर पूरा उल्टा। Right hand side reduction cathode और पॉजिटिव। समझ में आ गया? और पूरा सेल का रिएक्शन यहाँ पर मैंने रिप्रेजेंट किया है, देख लो आप। लेफ़्ट हैंड साइड वाला सेल जिंक से बनाया जिंक प्लस टू और यहाँ पर कॉपर आयन बना रहा है कॉपर। और ये जो है, दो लाइन जो वर्टिकल बताई गई है, ये सिंबल किसका है पता है? सॉल्ट ब्रिज का है। तो दोनों के दोनों हाफ़ सेल सेपरेटेड है किससे? सॉल्ट ब्रिज से। समझ में आ गया सबको? Galvanic cell. ठीक है, बेसिक कंस्ट्रक्शन किया है।